दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ईडी की हिरासत में है। उनकी हिरासत अवधि एक अप्रैल तक के लिए बढ़ा दी गई है, ये खबर है। लेकिन इस दौरान वो खुद कोर्ट में पेश हुए और उन्होंने ही अपनी दलीलें पेश की कोर्ट के सामने। क्या दलीलें थी वो हमने कल अपडेट दे दिया था। आज हम आपको बताएंगे उन्होंने चार आरोपियों के नाम लिए जिनके बयान के आधार पर अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार किया गया था। ये अरविंद केजरीवाल ने कोर्ट में ये बात खुद बताई थी। क्या नाम है, मैं आपको सीधा उनके नाम बता देता हूँ। पहला नाम सी अरविंद, जो कि दिल्ली के पूर्व आ, मंत्री, डिप्टी सीएम रहे, मनीष सिसोदिया के पीए रहे हैं सी अरविंद। इन्होंने जो दावा किया था, ईडी ने दावा किया था कि पूछताछ में सी अरविंद ने बताया था कि सीएम केजरीवाल के आवास पर एक बैठक हुई थी जिसमें मनीष सिसोदिया ने उन्हें शराब नीति का ड्राफ्ट सौंपा था। इसके बाद केजरीवाल ने दावा किया, इसमें जो ये बयान के बाद केजरीवाल ने जो जवाब में कहा कि ऐसे खुसुर पुसुर और बैठक हमारे यहाँ होती रहती है, इसका मतलब ये नहीं है कि आप मुझे गिरफ्तार कर लेंगे। दूसरा जो आरोपी है, प्रमुख आरोपी मंगुटा श्री श्रीनिवासुलू रेड्डी, ये आंध्र प्रदेश के ओंगोल लोकसभा सीट से वाईआरएस कांग्रेस के सांसद हैं। ईडी को उन्होंने बताया था कि अखबार में नई शराब नीति का विज्ञापन देखने के बाद 16 मार्च 2021 को उन्होंने सीएम केजरीवाल से मुलाकात की थी और इसके बाद अब रेड्डी जो है सरकारी गवाह बन गए हैं। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, इस पर भी क्या केजरीवाल ने दावा किया, बयान पर बयान दर्ज हो रहे थे, जब तक वो मेरे खिलाफ बयान नहीं दे रहे थे, इसका मतलब ईडी का मकसद पूरा हो गया है मुझे फंसाने का, ये कहा है केजरीवाल ने। राघव मंगुटा जो कि एम श्री श्रीनिवासुलू रेड्डी के बेटे हैं, इन्होंने भी केजरीवाल के खिलाफ बयान दिया है। ये तीसरे गवाह है, सरकारी गवाह बन गए हैं, जिसमें इन्होंने जो दावा किया मैं आपको बता देता हूँ। केजरीवाल ने उनके पिता को दिल्ली बुलाया था, पंजाब और गोवा में होने वाले चुनाव के लिए कथित तौर पर फंडिंग मांगी थी। उन्होंने चुनाव के लिए 100 करोड़ रुपए का फंडिंग मांगा था। ये प्रमुख आरोप लगाए गए हैं। चौथा जो सबसे खास बात है, चौथे जो आरोपी हैं शरत रेड्डी, अरबिंदो फार्मा के फाउंडर के बेटे हैं शरत रेड्डी। हैदराबाद के कारोबारी शरत रेड्डी भी पिछले साल सरकारी गवाह बन गए हैं। अरविंद केजरीवाल के खिलाफ उन्होंने भी गवाही दी है। ये चार प्रमुख आरोपी हैं जो कि गवाही ये केजरीवाल के खिलाफ दी है। केजरीवाल ने इसका जिक्र खुद कोर्ट में किया और अपनी सफाई दी। हालांकि रिमांड अवधि एक अप्रैल तक के लिए बढ़ा दी है। इस मामले में जो भी अपडेट आएगा हम आपको देते रहेंगे। देखते रहिए India.com। शुक्रिया।